उत्तर प्रदेश के सहारनपुर को नहीं बनने दिया जाएगा नशे में उड़ता सहारनपुर। नशे का काला कारोबार करने वालों को भेजा जाएगा सलाखों के पीछे। नशा हमारे समाज के लिए एक ऐसा अभिशाप है जो धीरे धीरे देश की जड़ों को खोखला कर देता है, चाहे फिर वह नशा किसी भी चीज़ का हो, स्मैक, अफीम, शराब, डोडा या फिर किसी अन्य किस्म का नशा। और इस नशे की जड़ें हमारे समाज में इतनी बुरी तरह से फैल गई हैं कि हम इसका हम और आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। और जो धीरे धीरे हमारे समाज के युवा पीढ़ी नौजवानों को अंदर से खोखला कर रहा है। और इस नशे की लत में पड़कर युवा पीढ़ी अपनी ज़िंदगी तो ख़राब करते ही हैं, साथ में अपने पीछे परिवार को भी ताउम्र रोने के लिए छोड़ देते हैं। नशे का काला कारोबार करने वाले धीरे धीरे युवा पीढ़ी को पहले इसकी लत लगाते हैं और इसके बाद युवा पीढ़ी खुद से मजबूर हो जाती है नशा करने के लिए। और इसके चलते समाज में चोरी, डकैती, लूटपाट जैसी आपराधिक घटनाएं दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि इस नशे की लत को पूरा करने के लिए युवा पीढ़ी कुछ भी कर गुजरती है। सहारनपुर पुलिस द्वारा चलाए जा रहे नशे के काला कारोबार करने वाले लोगों के खिलाफ ऑपरेशन नशा मुक्त अभियान के अंतर्गत सहारनपुर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए अब तक लगभग अस्सी लोगों को नशीले पदार्थ तस्करी करने में संलिप्त लोगों को भेजा सलाखों के पीछे। आपको बता दें, Saharanpur S S P doctor S Channappa के आदेश अनुसार चलाए जा रहे ऑपरेशन नशा मुक्त अभियान के अंतर्गत जनपद के अलग अलग थाना क्षेत्रों में पुलिस ने नशे का कारोबार करने वाले अस्सी लोगों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है और पुलिस ने इनके कब्जे से भारी मात्रा में नशीले पदार्थ भी बरामद किया है।
Okay roll.
जी।
सर
जनपद सहारनपुर में नशा मुक्ति अभियान बीस तारीख से चलाया गया था और आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के परिप्रेक्ष्य में ये जो नशा युवाओं युवाओं को नशा से मुक्ति दिलाने के लिए ये अभियान चलाया गया था। इसमें अस्सी जो अभियुक्तों का गिरफ्तार करके जेल भेजा गया है और इनके खिलाफ संगीन धाराओं में मुकदमा पंजीकृत करके माननीय न्यायालय में पेश किया गया है और इनके इनके पास से जो अफीम, चरस और स्मैक बरामद किया गया है।
सोलह को चलाया था ना।
और इसके अलावा जो थाना थाना पुलिस और अन्य जो हमारे महिला पुलिस सब मिलके जो जगह जगह जाके अवेयरनेस प्रोग्राम किया गया है, योगा का शिविर आयोजन किया गया है, काउंसलिंग कराया जा रहा है। तो अभियान लगातार जारी रहेगी और जो भी संलिप्त जो लोग हैं इनके खिलाफ सख्ती से कार्रवाई की जाएगी और इनका संपत्ति जब्तीकरण का कार्रवाई भी की जाएगी।
क्या इस ऑपरेशन को अभी और थोड़ा बढ़ाया जाएगा?
या ये कंटिन्यूअस रहेगी और इसमें जो भी संलिप्त है इनके खिलाफ गैंगस्टर की कार्रवाई की जाएगी और इनका संपत्ति कुर्क कार्रवाई भी।
सहारनपुर में नशे की तस्करी ज़्यादा होने लगी है पंजाब की तर्ज पर, तो ये तस कहाँ से लेकर आते हैं, कहाँ सप्लाई करते हैं?
इसीलिए ये जो अभियान चलाया गया है तो आप चार पाँच दिन में करीब अस्सी लोग जेल गए हैं और ये इसको लगातार इसको ये भी देखा जा रहा है कि इसका कनेक्शन कहाँ से है और कहाँ ये कौन सप्लायर है, तो उनके खिलाफ भी हमारी टीम लगातार काम कर रहे हैं और कार्रवाई जल्दी से की जाएगी।